तो यारो कैसे हो सब कुछ ठीक चल रहा है और यह जो हरर कंटेंट होता है इसके लिए के एक बात कही जाती है कि उसके अंदर जो भी भूत वगरा दिखाया जाता है उनको लेकर डर तक ही लगता है जब तक उनके बारे में पता ना हो एक बार उनकी बैक स्टोरी हमको समझ मे या फिर एक बार उनको हमने देख लिया ना तो वो जो एक मिस्ट्री वाला डर होता है वो खतम हो जाता है वेलब यह वाला गयान मेरे तरफ से सुनने में आप में से कुछ लोगों को अजीब लग रहा होगा जो मेरे चानल काफी टाइम से फॉलो करते आर है क्योंकि आपक चलती ना तो फिर इसका रिवीव थो चोड़ो में बेताल देखता भी नहीं पास भी नहीं जाता उसके लेकिन आप लोगों ने कुछ जादा ही कॉमेंट कर दिया कि भाई बेताल का रिवीव चाहिए रिवीव चाहिए तो मैंने वोला ठीक है आप सब्सक्राइबर्स को च है जो सेट अप है वह सारा में लिए आपको डाराने के लिए किया गया है लेकिन इसके अंदर जो में विलन है ना वह सारे जॉंबीज है तब दो इस मिनी वेब सिरीज के कहाने का सेट अप ऐसा है ना कि 1857 में ब्रिटिश एक टनल खोद रहते जो कि वह आधा चोड़के ही चले गए और उसको भी पूरा करना है प्रेजेंट डे में गॉर्मेंट का प्लान है कि वह लोग वहां से रोड निकालेंगे और इस चीज को पूरा करने के लिए वहां पे एक आर्मी का स्कॉड बेजा जाता है जिसके अंदर अपने में हीरो भी है विक्रम सिरो ही वहां ज अची बोल रहा हूं इस पूरी की पूरी सीरिस के अंदर वह वाला एसपेक्ट मुझे मैं इंप्रेस हो गया उससे उसके बाद जो सिनेमाटग्राफी थी जो सेट डिजाइन था और जो मेकप पूरा दिखाया गया इस मेनी वेब सीरिस के अंदर वह भी एक्दम एक्दम ट आज तोगे ना मुवी मुवी करनी की तो वह निकल जाता है क्या करूँ पहले आपको बोल करागा कि मेरी बहुत जादा फटी है और इसके जो स्टार्टिं के दो एपिसोड है ना पहली गलती मैंने की कि मैं इसको रात को देख राता अंधेरे में और इसले शाद मेरी हिम् वह लोग रिलीज करते है तो फिर जो हौरर एसपेक्ट है उसको देखके तो फट जाती अभी मैंने पहले कलेर कर दिया कि मेरी जादा फट तो फिर उसी सेब से अज़ेस्ट कर लेना जो होरर एसपेक्ट है वह एक्टर के परफॉर्मनस इस मिनी वेब सीरीस के अंदर काफ मिनी वेब सीरी सिर्फ चार एपिसोड के ना तो फिर इसके अंदर हमको कारेक्टर डेवलप्मेंट नहीं देखने मिलता है अपने मेन हीरो को छोड़ते तो और इसके करण क्या होता है ना कोई यह कारेक्टर जो मतलब अल्मोस्ट है ही नहीं सीरीज के अंदर एक दो बार वस यह नहीं बोल रहा हूं कि इसके अंदर जो भूत दिखाया ऐसा हो इनी सकता पहाड के ओपर ऐसा कौन भूत रहता है वगरा वगरा इसका मैं कुछ प्रॉब्म नहीं निकाल रहा हूं वह सेटप उन्होंने दिखाया तो ठीक है माल लेते उसको लेकिन वह सेटप करने के ब पता रहा था अगर आप इसी तरह स्टोरी के अंदर लॉजिक डूने जाओगे ना तो फिर शायर आपको उतना जादा मजा नहीं आएगा बाकिस मिनी वेब सीरीज के अंदर की एडिटिंग मोस्ट आफ दे केसिस में तो बहुत अच्छी है कुछ को जोगों पर इसकी सिर् अच्छे हेड़फोन्स यूज कर लेना फिर अगर आप टीवी पर देखना चाहते हो तो फिर आपका साउंड सिस्टम अच्छा चाहिए क्योंकि जो मैंने बोला ना इसका साउंड डिजाइन इतना कमाल का कि अगर आप शांती से अच्छे हेडफोन्स लागे सुनोगे तो मज़ा आजाएगा आपको बाकि क्योंकि इस सिर्फ चार एपिसोर्ट की मीनी सीरीज है तो फिर इसको देख के खतम करने में जाधा टाइम नहीं लगेगा नेटफ्लिक्स पे अविलेबल एक बार और याद दिला दे रहा हो हिंदी और इंग्लिश में बस है ना यार अगर इसकी स्टोरी थोड़े और जादा रिफाइंड हो जाती ना तो फिर प्राउड होता कहने में कि हाँ आपने यहां पे एक ऐसी वेब सीरीज बनी है इस लेवल की अगर आपने बेताल पहले से देख लिया आपको कैसा लगा नीचे कॉमें सेक्शन बताना मुझे तो बहुत मजह तो ले लेते हो लेकिन सबस्राइब नहीं करते हैं बहुत मतलब ही हो भाव ज्यादा मतलब ही हो उमेद करता हूँ कि इतना बोलने के बाद तो कम से कम आप सबस्क्राइब करीद होगे मैं आप सुमनूंगा नए शोँर ने तो तक लेए जाहिंद पन्दमातर हां तो वैर कैसे सब कुछ ठीक चाह रहा है और तो भूत